लिज़ाएं के वच्चे मेरी गनित की कख्षा में हमारा पाँ चलुद इसका सर्व समीका वाले पाँ आज लेंगे सब्सक्षल को समझते हैं कि सब्सक्राइब क्यों समय करन सब्सक्राइब पहले सही था तो हम समझने का प्यास करेंगे कि समीकरन और सर्व समीघा में अंतर किया जैसा अमने समीकरन लिया जो है पांच एक्स धन दो बरावर साथ यह इसे हल करना तुम लोग जानते हो इस दो का यहां पक्षांदर करेंगे तो साथ रण दो हो जाएगा जो की आएगा पांच यानि पांच एक्स बरावर पांच तो एक्स बरावर पांच बट्टे पांच जो होगा एक यानि एक्स का वान होगा एक इस प्रकार हमें देखते हैं कि समीकर इस समीकर से हमें एक बान प्राप्त वह तो ओक्री एक्स बरावर एक इस समीकर को संतुस्ट करेगा या यहां दो होती वैसे यह तुवारे पाचकर में नहीं है घान दो होती तो एक से के दो मान आते घान तीन होती तो एक से के तीन मान आते तो समीकर्ण में समीकर्ण को जब हम हल करते हैं तो हमें कुछ निश्चित संख्या में मान प्राप्त होते हैं अब हम आपे सर्वसमिका मे भी ऐसा ही होता है कि कुछ निश्चित मान प्राप्त होते हैं हमने सरस्वमिका दी अधन तीन का पूर्ण और बराबर एक ही नहां दो धन छे धन नौ जो एक सरस्वमिका है जो एक आम दो रखें मान दें जो रखा तो इसका बाया पक्सि यानि लेफ्ट हैं साइड जिसे हम क बराबर पच्चेस कि अगर हम इसके राइट हैं साइज लेए धाया पक्सल है और इसमें भी हम एक आवान दो अगर्त हैं तो ये आएगा दो का वर्ग इसमें मान रख रहे हैं दो का वर्ग धन छे गुणा दो धन नौ यह इसे महल करें तो दो का वर्ग चार छे दुनी 12 तो हम कह सकते हैं कि यहां हमें left hand side और right hand side दोलों बराबर हैं और दोलों का माल परच्छिस हैं अब यहां हम देखिंगे इसके आगे कार तुम घर में भी कर सकते हो एक काम कुछ भी हो दो रखें तीन रखें चार रखें या रिन एक रण दो रण तीन या सुन्य कुछ सब्सक्राइब निश्चित मानों से संतुष्ट होता है जब कि सरस्विका उसमें इस्तिचर के सभी मानों से संतर्ष्ट होता है अब करेसा है अ कुछ मानक खुर सरस्विका करते हैं हम निका दने देखेंगे और आप लोग से याद भी तो पहली मानत सव्यूर्चन का एक का पूर्ण वर्क हम देखते हैं यह किसके बराबर उपना होता है यह कहींगे को एक प्रस बीश्च अगर गुणा करें तो यह अगर हम इसे गुणा करेंगे जैसे भीजकर्थी बैंजबों को अब इसे गुणा करें तो एकी कहां डो दं का चिन्दा आएगा एक को फीस से सब्सक्राइट दो एड है तो यहां पाते हैं यहां आदगा ने और एक ही होती हुद आ टी एसकुरर अबिए धन भी बी सर्व लिख सकते हैं बीए कोमें भी पर कह सकते हैं अन्तम हम कहेंगे एक आवर्ण भन एपी दन एवी सम्डोएवी गहिंगे धन भी का वर्ण यारी हमानत सर्वाशमिता मिल गई एप्रस भी का पूर्ण अगर बराबर एक आवर्ड धन दो एबी धन दी का वर्ड अब आप इस मानक सरसमिका को याद भी कर लेंगे अब हम लेते हैं एक दूसरी मानक सरसमिका अब हम दूसरी मानक सरसमिका ले रहे हैं जो है एड़ी का पूर एड़ी का पूर इसका आर्थ है कि एड़ी को हम एड़ी से ही गुणा करेंगे तो सब्सक्राइब इस एस एड़ी को गुणा करेंगे इस एड़ी से एड़ी को गुणा करेंगे एड़ी को गुणा करेंगे तो एक हम दो अब एक पूर दो अब हम इसे आगे बढाएंगे अब रिण बीए को भी हम एबी कह सकते हैं अब अब एगी घात दो एबी और एबी दोलों रिण है तो दोलों जुड़ जाएंगे लेकिन इसका रिण ही रहेगा तो यह हुगा दो एबी धन बी की घात दो यानि हमें एक मानक सरस्मी का और मिली कि ए रिण भी का पूर्ण वर दो एक मानक सरस्मीता ठॉडड़ यह ए सेढ़ को याद कर देंगे कि अगनी मानक सरस्मीता अब हम लेंगे इसे मानक सरस्मीता कि अगनी गुणा कि इसे फिसे भी करते हैं एक हम गुनां तो हम में नहीं को एक आप आप इसे गुणा था यह को एक ऑन किया तो एक अब बीसे गुणा किया जण एक धन B को A से गुना किया तो B A धन और रिन है तो रिना आएगा B को B से गुना किया तो B की घान दो अब हमारे पास हमें पुला A की घान दो जण A B धन B A को भी एक धन A B कह सकते हैं या कहिंगे ज़ण B की घान दो अब यहां देखें जड़ भी धन एब यह दोनों से बूलों नाशियां बराबर हैं वज़के इनकी चिंदा जग जग हैं तो यह कड़ जाएंगे या इनका मान सुनने हो जाएगा अब हमारे पास बचा एक यहां दो अनद बी की दो याद करनी है अब हम लेंगे चोथी मानक सरस्वमिका अब हम लेंगे अगली मानक सरस्वमिका जो है X धन A गुणा X धन B हम देखते हैं इसका मान क्या होता है X धन A गुणा X धन B सब्सक्राइब हम इस X को X धन B से गुणा करेंगे धन A गुणा X धन B से गुणा करेंगे तो हमान पास आया X गुणा X X की हाथ दो X गुणा B यह होगा BX इसी प्रकार A से X को गुणा करेंगे तो हमें AX प्राप्त होगा और A को B से गुणा करेंगे तो A भी प्राप्त होगा अब इसे हम देखें इस भाग को इसे हम पुला देखें तो X यहां भी और X यहां भी रहें इसे हम कहेंगे X की गहाद दो धन अगर हम X को वैनिश्ट ले लें यहां से X ले लिया तो हमरे पास B बचा और यहां से X ले लिया तो हमरे पास A बचा धन A B तो इसे हम इस प्रकार भी अंतर में लिख सकते हैं इस B प्लस A को हमें A प्लस B लिखा हो और X धन A B तो हमें सरस्व्वमिका मेरी X की गहाद दो धन A धन B गुना X धन A B X की गहाद दो धन A धन B X धन A B यहां हमारे पास चौथी मादक सरस्व्वमिका है आज के रहे बस इतना ही आप लोग इनी मादक सरस्व्वमिकारों को ग्याद करने का अधने घर में भी करेंगे और मेरा यह वीडियो बहुत धन्यवाद झालिवाद झालिवा